दोस्तों नमस्कार। 24 मई सन 2023 वार बुधवार। दोस्तों आज के एपिसोड में हम चर्चा करेंगे दक्षिण भारत व महाराष्ट्र में कॉटन यान के दाम घटे। जानिए पूरी रिपोर्ट विस्तार से। दोस्तों नमस्कार, colonel Ajay CEO Ajayastromoneyguru, first global astro finance digital channel से आपसे मुखातिब होता हूँ। दोस्तों कॉटन कपास पर देश का पहला चैनल जो लगातार अपडेट विश्लेषण आपको देता है। हर तेजी और मंदी आने का पूर्व विश्लेषण या संकेत हमारे चैनल पर आपको लगातार मिलते रहते हैं। आज के एपिसोड में हम चर्चा करेंगे दक्षिण भारत में महाराष्ट्र में सूती धागों की कीमतों में लगातार गिरावट देखी गई है। दक्षिण भारत में कॉटन यार्न की कीमत में दो से पाँच रुपये प्रति प्रति किलोग्राम की गिरावट दर्ज हो गई है। दक्षिण और मध्य भारत के प्रमुख बाजार जैसे तिरुपुर और मुंबई में बहुत कम डिमांड देखी जा गई जा रही है और स्पिनिंग मिलों को भारी नुकसान होने का डर सता रहा है। कॉटन मार्केट में भी लगातार सुस्ती देखी गई है और गुजरात के बाजारों में नेचुरल फाइबर की कीमतों में भी लगातार गिरावट देखने को मिल रही है। कारोबारियों को अगले महीने टेक्सटाइल निर्यात ऑर्डर मिलने की जो उम्मीद है उससे बाजार घबराया हुआ था, क्योंकि विश्वव्यापी मंदी की वजह से एक्सपोर्ट ऑर्डर में कमी की आशंका जताई गई थी, क्योंकि जून और जुलाई के अंतिम सप्ताह में ऑर्डर मिलने से इसको समर्थन मिल सकता है, अन्यथा बाजार खराब और हो सकते हैं। दोस्तों की गौरतलब है कि भारत टेक्सटाइल का प्रमुख निर्यातक देश माना जाता है, साथ-साथ भारत से रुई का निर्यात काफ़ी बड़ी तादाद में होता है, लेकिन अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में के भाव और भारतीय कॉटन के भावों में डिस्पैरिटी होने की वजह से भारत से इस बार बहुत कम कपास का निर्यात हुआ था। लेकिन अब एक संतोष की बात नज़र ये आ रही है क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में कॉटन के भाव बढ़े हैं, जबकि भारत में उस अनुपात में भाव नहीं बढ़ पाने के कारण अब अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में भारतीय रुई की के भाव आकर्षक हो गए हैं। इस, इससे चीन, ऑस्ट्रेलिया और बाकी देशों की रुई से भारत की रुई का भाव अब कंपटीशन में आ गया है। इससे बांग्लादेश, वियतनाम जैसे देशों में भारत की रुई की डिमांड बढ़ सकती है। गौरतलब है कि तिरु-, तिरुपुर बाजार में सूती धागों की कीमतों में भी दो से पाँच रुपये प्रति केजी गिरावट दर्ज हो रही है, क्योंकि मिले और व्यापारी भारी छूट की पेशकश कर रहे हैं और टेक्सटाइल उद्योग की धीमी मांग ने स्पिनिंग मिलों को अधिक छूट देकर खरीदारों को लुभा, लुभाने के लिए मजबूर कर दिया है। तिरुपर, तिरुपति, तिरुपुर के कुछ व्यापारी सूत्रों ने कहा है कि मिलों को नुकसान हो रहा है और सूती धागे का उत्पादन में 20 से 25 प्रति किलोग्राम, क्योंकि उसके पास पहले से खरीदे गए ऊंची कीमतों का प्राकृतिक फाइबर है। कपास में हालिया कमी से मिलों को राहत नहीं मिल सकती है। त्रिपुर बाजार में 30 काउंट का कॉम्बेटेड, कॉम्बेट कॉटन यार्न के लिए दो सौ छियासठ से दो सौ बहत्तर रुपये प्रति किलोग्राम जीएसटी एक्स्ट्रा और 34 काउंट का कॉम्डेड कॉटन यार्न 277 से दो सौ तिरासी रुपये प्रति किलो मिल रहा है। चालीस काउंट का कॉमरेड यान दो सौ सत्तासी से दो सौ चौरानवे रुपये प्रति किलोग्राम के भाव बताए जा रहे हैं। तीस काउंट का कॉर्डेड कॉटन यान दो सौ बयालीस से दो सौ छियालीस रुपये प्रति किलोग्राम बताया जा रहा है। चौंतीस काउंट का कार्डेड कॉटन यान 249 से 254 पर केजी बताया गया है। 40 काउंट का कॉर्डेड कॉटन यान के लिए दो सौ तिरपन से दो सौ साठ रुपये प्रति किलो प्रति किलो के भाव देने पड़ते हैं। मुंबई के अंदर भी कमजोर मांग के कारण सूती धागे की कीमतों में गिरावट देखी गई है। दोस्तों, वीविंग यानी टेक्सटाइल उद्योग से खरीदारी में लगातार गिरावट से व्यापारी काफ़ी चिंतित हैं। मुंबई के बाजार में एक व्यापारी से बात करने पर पता लगा कि मौजूदा बाजार की स्थिति पूरी वैल्यू चेन के लिए काफ़ी चिंताजनक या ट्रबलसम है। गारमेंट इकाइयां कपड़ा नहीं खरीद रही हैं क्योंकि खुदरा विक्रेता और ब्रांडों से डर से ऑर्डर नहीं मिल पा रहे हैं। मुंबई में ताने और बाने यानी रीड पीक की किस्में साठ गिनती वाले यानी सिक्सटी काउंट वाला सूती धागे का भाव चौदह सौ पचहत्तर से पंद्रह सौ दस रुपये और तेरह सौ पचहत्तर से पैंतीस से तेरह सौ पचहत्तर रुपये प्रति पाँच किलो किलोग्राम जीएसटी के भाव पर भाव अब स्थिर हो गए हैं। अन्य कीमत में सिक्सटी कॉमडेड ताने के, के लिए तीन सौ अड़तालीस से तीन सौ अड़तालीस रुपये प्रति kilogram, eighty count corded weight cotton yarn के लिए चौदह सौ तीस से चौदह सौ सत्तर रुपये प्रति फोर पॉइंट फाइव किलोग्राम के भाव हैं। Forty four oblique forty six count counted cotton yarn warp के लिए दो सौ बहत्तर से दो सौ छिहत्तर रुपये प्रति किलोग्राम और दो सौ छप्पन रुपये बताए जा रहे हैं। दो, दोस्तों, चालीस और इकतालीस counted carded cotton yarn reed के लिए दो सौ अस्सी से दो सौ पचासी रुपये और फोर्टी वन के, के लिए बताया जा रहा है। गुजरात की बात करें तो गुजरात में स्पिनिंग मिलों की कमज़ोर डिमांड के कारण कपास की कीमतों में कमजोरी है। नेचुरल फाइबर में पिछले सप्ताह तीन सौ छप्पन किलोग्राम कैंडी के पंद्रह सौ से दो हज़ार रुपये की गिरावट देखी गई है। ये गौरतलब है तीन सौ छप्पन ग्राम की एक कैंडी होती है और इसमें गुजरात में पंद्रह सौ दो हज़ार रुपये की गिरावट देखी गई है। यदि हम सूत्रों की माने सूती धागे की कीमतों में आगे और गिरावट आ सकती है क्योंकि स्पिनिंग मिल अब अलर्ट हो गई हैं। उन्हें बुनाई उद्योग से यानी टेक्सटाइल उद्योग से बहुत सीमित खरीदारी का सामना करना पड़ रहा है। भारी नुकसान और लिक्विडिटी की कमी की वजह से कपास व्यापार काफ़ी प्रभावित हो रहा है। कपास का कारोबार तीन सौ छप्पन किलोग्राम जो प्रति कैंडी है वो सत्तावन हज़ार से अट्ठावन हज़ार रुपये के स्तर पर आ चुका है। गुजरात में कपास की आवक एक सौ सत्तर ग्राम वाली जो बेल है वो चौबीस से छब्बीस हज़ार गांठों का अनुमान लगाया जा रहा है, जबकि पूरे भारत में, में लगभग नब्बे से पचानवे हज़ार बेल्स की अराइवल है, यानी जो एक सौ एक बेल गौरतलब है एक सौ सत्तर किलो की मानी जाती है। दोस्तों, कॉटन कपास की विशेष जानकारियां अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अग्रिम विश्लेषण के लिए संपर्क कीजिए, नंबर स्क्रीन पर दिया गया है।